पॉल्ट पॉल्ट पर अपके वोल्ट बनेंगे हर इतुआर को न तारीक याद रखो न को इतुआर करेंगे जाओ वहाँ पर और देख लो किसका वोल्ट नहीं है और इसी के साथ ये हमारे अद्धियक जी बात कर रहे थे अब मैं एक ऐसे नेता से बात करना चाहता हूं एक ऐसी नेता को आपके सामने बेंड़े, जो नेता तो है, मगर ना तो नेता जैसा लगता है, ना उसका बिहावियर नेता जैसा है, क्योंकि हमारे करकाटाओं के सास्थ सुबढ शाड़े च्छे बज़े हम लोग बिलकुल तयार, और काम में लग गए करकाटाओं के साथ कर करता है और नेताओं के साथ अगर विदान से विदान परीश्यद में भेज़ दो तो सबसे बड़ा नेता दिखाई देता है मेरी मुराद है हम सब के नेता आली जनाब महबूब अली साहब के फरजन जनाब परवेद अली साहब MLC हमारे सब में साथ की आली जनाब परवेद समाजवादी पार्टी के माननिय जिल अद्यक्ष और हमारे चचा सुखबीर सिंग यादव जी समाजवादी पार्टी अमरोहा के विदान सभा के अद्यक्ष और हमारे दूसरे चता शायद हुसैन प्रदान जी मिरे नेता और मेरे वालिद हमारे सब के नेता जिनकी सरप्रस्ते में जिनकी शागिर्दगी में हम लोग समाजवाद की लालोपी हम लोग ये सीखने का प्रयास हर दिन करते हैं उनसे कि कैसे रोते वे आदमी के आशु कोछे जाएं कैसे समाज के आखरी व्यक्ति तक जालिमों का हाथ ना पहुँचे उसे रूख दिया जाए और कैसे हमारे अमरोहा विदानसवा छेतर में हमारे जन्पद में अमन और भाई चारा बना रहे ऐसे निता का शागिर्द और समाजवादी पार्टी का एक कारे करता होने के नाते और आप लोगों जो मेरे सामने बैठे हैं और मंच पे बैठे हैं उन सब का छोटा होने के नाते क्योंकि जाधतर लोग जो मेरे वाले साथ काम करते हैं कोई मेरा ताउ कोई मेरा चचा है और जो हमारी उमर के हैं वो सारे के सारे हमारे सगे भाई की तरह है वैसे तो आज का दिन मुझे पता है कि बहुत दिनों के बाद हम रोआ विधान सबाद छेत्र के जिम्मेदार साथी खटा हुए है और सब का मेरा सब का मन ये है कि हम अपने नेता महभूबली साब को सुने मैं उनके और आपके बीच में बहुत देर नहीं खड़ा रहूँगा लेकिन मैं आप से सिर्वितना कहूँगा कि हम रोहा विदान सवा में पुलिस पिर्शासन सरकारी विभाग सत्ताधारी पाइटी के नेताओं के जुल्म जो हो रहे हैं वो एक एक जुल्म महभूबली साब की नजर में है साथिया पांच साल अमरोहा विदान सवा छेतर ने बहुत शाही जिंदगी गुजारी आज सडकों से लेके पुलिस से लेके बिजली विभाग से लेके हमारे शहर के लोग तो सब परिशान हैं इन घरों में चेकिंग हो रही है लेकिन दियात की इस्तिती भी यही है पहली बार हमने देखा कि गरीब से गरीब किसानों के घर तक बिजली विभाग के लोग ऐसा लगता है जैसे हुकोमत हिंदुस्तानियों के नहीं अंग्रेजी साशन चल रहा है मैं अपनी बात क्योंकि मंत्री जी को सुनना है बस इतना कहूंगा कि हर एक परिशानी हमारे साथ ही चाहें कोई हो अमरोह विदान समा में रहने वाला जनपत में रहने वाला आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ समाजवादी पार्टी और महवूबली साब का कारे करता होने के नाथे कि आपकी परिशानिया हम लिख रहे हैं जो आप से जुल्म कर रहे हैं वो सब देख रहे हैं और जिस दिन नेता का आदेश होगा उस दिन जब समाजवादी ये लाइटों पी पहन कर सड़कों पे निकलेंगे तो ना सरकार बचेगी कि ना कुछ की बचेगी झाल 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 झाल